जिस जिसको जिसको सरकार बनाना है पहले ही सरकार बना लीजिए, क्योंकि 10 मार्च को हम उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का फिर से सरकार बनाने वाले हैं और इस बात का पता विपक्ष को भी है। और मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश की भोली भाली जनता ने भी बड़ी पूर्ण के साथ, बड़े ही ज़ोर शोर के साथ वोटिंग करने का जो कार्य किया है, मैं इसके लिए आपको
मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि हम लोग एग्जिट पोल पे थोड़ा सा भी विश्वास नहीं करते हैं। और मैं कहना चाहता हूँ, उत्तर प्रदेश में हम समाजवादी पार्टी की सरकार बनाने जा रहे हैं।
उत्तर प्रदेश के लोगों को पता है जिस तरीके से एक बार पहले बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनी थी।
लोकतंत्र के अधिकार के महापर्व के अवसर पर देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में पुनः हम लोग भारी।
कैसे हैं हम समाजवादी वाले लोग, हम इस पे एग्जिट पोल पे भरोसा नहीं करते हैं। ये लोग तो झूठे झूठे वादे करते हैं। ये लोग तो पश्चिम बंगाल में सरकार बना रहे थे, ये लोग तो दिल्ली में भी सरकार बना रहे थे, लेकिन हम लोग डायरेक्ट एग्जिट पोल को ही देखने का काम करेंगे, वो भी दस मार्च के दिन। और मुझे विश्वास है, उत्तर प्रदेश की जनता विश्वास है, उत्तर प्रदेश के हमें अपने कार्यकर्ताओं पर विश्वास है, हमें अपने पदाधिकारियों पर विश्वास है कि हम बहुत भारी जनादेश के साथ उत्तर प्रदेश में साफ सुथरी सरकार, किसानों की सरकार, व्यापारियों की सरकार, बेरोजगारों की सरकार, यानी समाजवादी पार्टी की ही सरकार बना रहे। आप लोगों ने देखा होगा एग्जिट पोल के माध्यम से लोगों को केवल न्यूज़ चैनल वालों ने गुमराह करने का काम किया है। हम कहना चाहते हैं, हम फिर एक बार से कहना चाहते हैं, हम लोग केवल इंतजार करें, वो भी दस मार्च का, और दस मार्च को हम लोग भारी मोहब्बत के साथ उत्तर प्रदेश में हम समाजवादी पार्टी की ही सरकार बनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
देखिए कैसे हैं। अच्छा, हमारी आवाज़ें आप तक जा रही हैं। मैं उत्तर प्रदेश की भोली भाली जनता से इस बात के लिए आग्रह करना चाहता हूँ, इस चुनाव में आप लोगों ने जितना एक साथ मिलकर के भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए अपना अहम रोल दिया है, मैं इस बात के लिए शुक्रगुजार हूँ। और मैं कह सकता हूँ कि उत्तर प्रदेश में पुनः साफ सुथरी सरकार, व्यापारियों की सरकार, किसानों की सरकार, यानी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है। इससे दुनिया की कहीं कोई ताकत रोक नहीं सकती। और मुझे लगता है कि विपक्ष को भी इस बात का पता हो गया है कि अब उसकी दाल गलने वाली नहीं है, इसलिए अभी से बहुत कुछ कहना लोगों ने शुरू कर दिया है। इससे बहुत बड़ा घबराने की बात नहीं है। हम लोग कल का इंतज़ार करें और उत्तर प्रदेश में पुनः भारतीय जनता पार्टी सरकार बनने के लिए इंतज़ार करें।
उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती जी।
उत्तर प्रदेश के लोगों को पता है जिस तरीके से एक बार पहले बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनी थी, इस 2022 में सर्वजन हिताय और सर्वजन सुखाय की पार्टी बहुजन समाज पार्टी की ही सरकार बनने वाली है। इस न्यूज़ के माध्यम से इस बात के लिए कहना चाहती हूँ कि सर्वजन हिताय और सर्वजन सुखाय की पार्टी बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनने वाली है।
अमित शाह जी, लोकतंत्र के अधिकार के महापर्व के अवसर पर देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में पुनः हम लोग भारी जनादेश के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसानों की सरकार है, युवाओं की सरकार है, व्यापारियों की सरकार है, दलितों कुचले बहुत सारे उत्पीड़ित करने वाले व्यक्तियों की सरकार है और मैं कह सकता हूं कि उत्तर प्रदेश में पुनः भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है।
देखिए कैसे हैं आप। मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ, हम बता देना चाहता हूँ, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि हम लोग एग्जिट पोल पे थोड़ा सा भी विश्वास नहीं करते हैं। और मैं कहना चाहता हूँ उत्तर प्रदेश में हम समाजवादी पार्टी की सरकार बनाने जा रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे न्यूज़ चैनल ने बहुत अधिक सीट दे रहे हैं विपक्ष को और अभी से जिताने का काम कर रहे हैं। लेकिन हम आपसे कहना चाहते हैं, हम लोग डायरेक्ट देखेंगे, वो भी 10 मार्च के दिन उत्तर प्रदेश में हम समाजवादी पार्टी की ही सरकार बनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
अच्छा अच्छा, जिसे जिसे जिसको जिसको सरकार बनाना है पहले ही सरकार बना लीजिए, क्योंकि 10 मार्च को हम उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का फिर से सरकार बनाने वाले हैं और इस बात का पता विपक्ष को भी है। और मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश की भोली भाली जनता ने भी बड़ी पूर्ण के साथ, बड़े ही ज़ोर शोर के साथ वोटिंग करने का जो कार्य किया है, मैं इसके लिए आपको धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। और मुझे लगता है कि पुनः उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने भारतीय जनता पार्टी की सरकार बना रखी है। एक औपचारिकता पूरा करनी है और कल के समय यानी 10 मार्च को हम लोग पुनः बहुत भारी प्रचंड के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार बना रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।